हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज मैं आपको चार्ट बताने वाला हूं AEROBIC RESPIRATION का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो AEROBIC RESPIRATION में हम लोग तीन चीज़ों से एनर्जी हासिल कर सकते हैं। पहला है लिपिड्स, दूसरा है कार्बोहाइड्रेट, तीसरा है प्रोटीन्स। तो अगर कार्बोहाइड्रेट है तो उसके प्रोसेस में होगा ग्लाइकोलिसिस, उससे बनेगा पायरुविक एसिड, फिर एसिटाइल कोएंजाइम में, फिर जाके वो जाएगा क्रेब्स साइकिल में। बट अगर वो लिपिड है तो वो कन्वर्ट होगा फैटी एसिड में और फिर डायरेक्टली वो एसिटाइल कोएंजाइम में कन्वर्ट हो जाएगा। और अगर प्रोटीन है तो वो कन्वर्ट होगा अमाइनो एसिड में, फिर डायरेक्टली वो एसिटाइल कोएंजाइम में चला जाएगा। फिर उसके बाद कार्बोहाइड्रेट हो, लिपिड्स हो या फिर, अ, प्रोटीन्स हो, सभी लोग एसिटाइल कोएंजाइम के बाद जाएंगे क्रेब्स साइकिल में और उसके साथ साथ एनर्जी रिलीज़ करेंगे। तो आप लोग ट्री डायग्राम को याद कर लें इस तरीके से, लिपिड्स, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन। प्रोटीन बनता है अमाइनो एसिड से, लिपिड में रहता है फैटी एसिड, कार्बोहाइड्रेट मतलब ग्लूकोज, ग्लूकोज मतलब ग्लाइकोलिसिस, ग्लाइकोलिसिस में बना था pyruvic acid, pyruvic acid convert हुआ था एसिटाइल कोएंजाइम में, फिर ग्लाइकोलिसिस के बाद आया था क्रेब्स साइकिल, फिर क्या क्या रिलीज हुआ था, सी ओ टू, एच टू ओ और थर्टी एट ए टी पी मतलब एनर्जी। तो AEROBIC RESPIRATION का ये चार्ट अगर आप लोग याद कर लेंगे तो लिखने में भी आपको काफ़ी मदद मिलेगी।